दोस्तों, इस दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो बिना किसी महनत के, किसी भी लड़की को असानी से एटर कर लेते हैं और वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो भोग ट्राइ करते हैं, लेकिन उन्हें लड़किया भाव तक नहीं देती अब आप यह सोच रहे होंगे कि आखिर ऐसा क्यों होता है, क्यों कुछ लोगों के लिए यह असान होता है और कुछ के लिए मुश्किल, कि उनमें कोई पेदायसी तैलन होता है, देखिए कुछ लोगों में पेदायसी तैलन होता है और कुछ उस तैलन को सीख लेते हैं, और आप भी इस चैलेंग को सीच सकते हैं इस वीडियो को देखकर आज इस वीडियो में मैं आपको तीन पिल्स बताऊँगा जिसे फोलो करके आप किसी भी लड़की को अपने प्यार में गिरा सकते हैं नमबर वन हाई एनरजी मुइन को हाई एनरजी वाले मैं पसंद होते है मुइन उन मैंस को ओविर करती है जिनमें लो साथ कॉन्फिडेंट और वो एनरजी होती है हम अपना पूरा वर्ग ऐसे कॉंटेंट को कंजिम करने में अनिकाल जाते हैं जो हमारी पूरी एनरजी को कंजिम करता है हम बिना किसी रिजन के बस इंस्टा रिल्स और यूटूब सोट्स को स्क्रोल करते रहते हैं जो कि हमें नहीं करना चाहिए आप अपनी एनरजी को फ्री में बूस्ट कर सकते हैं डेली एक्साइस करके, सलनाई लेके और गूड़ स्लिप से फोकस करें उन चीजों पर जो आपकी एनरजी को बढाता है और अवोइल करें उन चीजों को जो आपकी एनरजी को खतम करता है कोसिस करें एनरजेटिक और कॉन्फिडेन बनने की जैसा कि हाई एनरजी वूमन चाहती है नमबर टू, बी करिस्मेटिक करिस्मा एक powerful quality है जिससे woman आपको like करती है और साथ ही आपकी respect भी करती है अगर आप charismatic बन जाते हैं तो आप किसी भी लड़की को असानी से attack कर सकते हैं ये power है जिससे हर लड़की attack होना चाती है कई लोग सोचते हैं कि charisma पैदा होने के साथ आता है बट ये गल्थ है आप charismatic बन सकते हैं इन tips को follow करके नमबर वन, listen more than you talk कम बोलने से आप mysteries बनते हैं और woman को mysterious man पसंद होते हैं इसलिए कम बोलिए और ज़्यादा सुनिए बात करते बाग हमेशा आखों से आखे मिला कर बात करें इससे आप confident दिखते हैं हमेशा लड़कियों से उनके interest से related question पूछे जिससे लड़कियों को लगेगा कि आप उनमें interested हो यही तीन quality एक charismatic man में होती है और अगर आपको लड़किया भाव नहीं देती तो चिपकू मत बने इससे आपका करिसमा खतम हो जाएगा always try to be yourself and be confident क्योंकि यही आपको charismatic बनाता है number 3 dress good, smell good first impression सबसे important होता है especially लड़कियों के लिए और अगर आपकी body good smell नहीं करती है और आपने अच्छे कपड़े नहीं पैन रखे तो लड़किया आपसे दूर वागेगी अगर आप किसी लड़की के साथ date पर जा रहे है तो अपनी hygiene का ध्यान रखे ना कर जाए, perfume लगाईए और अगर आपकी मूँ से smell आती है तो mouth fraser खा के जाएए अब hygiene के साथ आपका well dress होना भी जरूरी है जैसा dress style आपको अच्छा लगता है वैसे कपड़े पैन कर जाए इससे आप comfortable रहेंगे क्योंकि आपका comfort होना भी जरूरी है well dress होने से लड़किया तो इंपरस होती है साथ ही आपकी professional life भी अच्छी होती है जैसे कि meeting में well dress होने से आपका impact जादा पड़ेगा इसलिए dress good, smell good तो ये video यहीं खतम होती है और इन तीन tips को याद रखेगा इन तीन quality को अगर आप develop कर लेते हैं तो कोई भी लड़की आपके प्यार में गिर जाएगी अगर आपको यूड़क पसंद आए तो वीड़को लाइक जरू करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ठैक्स पर वाचिंग